हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप देख रहे हैं बेनज़ीर क्लास। आज का टॉपिक है मध्य प्रदेश के वानस्पतिक प्रकार। सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि ऐसी वीडियो हम आपके लिए लाते रहें। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो। किसी विशिष्ट क्षेत्र में पाई जाने वाली पादप जातियां उस क्षेत्र की वनस्पति कहलाती हैं। क्या कहलाती हैं? किसी विशिष्ट क्षेत्र में पाई जाने वाली पादप जातियां उस क्षेत्र की वनस्पति कहलाती हैं। केंद्रीय भारत के बीचों बीच स्थित मध्य प्रदेश एक वानस्पतिक प्रदेश कहलाता है जो एक निश्चित वानस्पतिक इकाई को प्रदर्शित करता है। मध्य प्रदेश में पाई जाने वाली वनस्पतियों को निम्नलिखित भागों में विभक्त किया गया है। कौन-कौन से भाग हैं? पहला भाग है घास के मैदान, जल में पाई जाने वाली और वनों में पाई जाने वाली वनस्पतियां। घास के मैदान को आज के इस वीडियो में कवर किया जाएगा। जल और वनों के लिए अलग से वीडियो में पार्ट टू में कवर किया जाएगा। घास के मैदान, इन पौधों की जातियां एक वर्षीय अथवा बहुवर्षीय होती हैं। घासों में वर्धी प्रजनन पाया जाता है। घास के मैदान मुख्य रूप से छोटी-छोटी घासों तथा उनके समरूप पौधों में पाए जाते हैं। मध्य प्रदेश की घास स्थल वनस्पति। मध्य प्रदेश की घास स्थल वनस्पति को डॉक्टर एस डी एन तिवारी ने डॉक्टर एस डी एन तिवारी के अनुसार आठ प्रकारों में बांटा गया। कितने प्रकारों में बांटा गया है? आठ प्रकारों में बांट दिया गया है। पहला प्रकार एंड्रोपोगान पोमेलस हेलेंडिया लेटिब्रोसा टाइप का है, जिसमें मध्य प्रदेश के पहाड़ी स्थानों में जहाँ की मिट्टी क्या होती है, हल्के लाल रंग की होती है। कौन से रंग की होती है? हल्के लाल रंग की। महीन सतकणी, सतकणी का मतलब होता है ग्रिटी टाइप की, बलुई का मतलब सैंडी होता है। वहाँ पर चारागाह का निर्माण करके घास स्थल बनाए जाते हैं। इन चारागाहों में विशेष प्रकार की, कौन सी विशेष प्रकार की जातियां लगाई जाती हैं। उनमें से कौन कौन सी हैं? एरिस्टिडिया एडोसेंसियोनिस, फिर है कैसिया टोरा, फिर स्पोरोबोलस डाइएंडर। अब हम देखेंगे सेकंड टाइप का, एंड्रोपोगान पोमेलस इंडिगोफेरा टाइप। मध्य प्रदेश के मैदानी एवं पठारी भागों में भूरे लाल रंग की स्थायी रेतीली मिट्टी पाई जाती है। कौन सी पाई जाती है? स्थायी मिट्टी पाई जाती है। जहाँ पर घास स्थल बनाए गए उनमें विभिन्न प्रकार की घासें पाई जाती है। कौन कौन सी? एंड्रोपोगान पोमेलस हो गया, इंडिगोफेरा कॉर्डिफोलिया, इंडिगोफेरा लिनिफोलिया, और साथ में यहाँ पर एक और पाई जाती है ट्राइकोडेस्मा इंडिका पाई जाती है। ठीक है, अब आगे देखते हैं थर्ड टाइप को। थर्ड टाइप में इसमें क्या लिखा है? गोइक्स लेक्राइमा, गोइक्स लेक्राइमा जो भी हेलेंडिया लेटिब्रोसा टाइप का है। ये मध्य प्रदेश के नदियों तथा नहरों के किनारे की मिट्टी बहुत नम होती है। कैसे होती है वो आप जानते हैं, क्योंकि पानी की वजह से मिट्टी में नम नम्रता आना तो लाजमी है, इसलिए बहुत नम तथा गहरे काले रंग की क्ले होती है, क्योंकि उसके बालुई कण छन छन के निकल जाते हैं, केवल मृदा बचती है। ठीक है, इसलिए क्ले का निर्माण करती है, जिसमें कार्बोनेट्स, नाइट्रेट प्रचुर मात्रा में पाए जाते हैं। कार्बनिक पदार्थों की अधिकता होने की वजह से इन स्थानों पर अनेक प्रकार की जातियां उगाई जाती हैं। कौन कौन सी हैं? एल आई सी कार्पस है, अप्लूडा रिस्टिटा है, लेटिब्रोसा है। कौन सी? हेलेंडिया लेटिब्रोसा। ये तीनों जो तो जातियां उगाई जाती हैं। फोर्थ नंबर में ब्रोथियोक्लोपर्टिसा, ब्रोथोक्लोआ पर्टिसा हेलेंडिया लेटिब्रोसा टाइप का मध्य प्रदेश के पहाड़ी स्थानों के ढालू स्थलों की भूरी चेकी तथा ग्रोबल तथा ग्रेवल लोम प्रकार की होती है। ऐसे स्थानों में घास स्थल की स्थापना की गई है। साथ में विशेष प्रकार की घासों की अनेक जातियां भी उगाई जाती हैं। जैसे, जैसे हम देख लेते हैं इंडिगोफेरा, सेटारिया ग्लूका, डाइकेंथियम, एंड्रोपोगन पुमेलस। ये सारी जानकारी यहाँ से आप देख लेंगे। जैसे में फिफ्थ टाइप देख लेते हैं तो फिफ्थ टाइप में थिमेडा कार्डेटा एलआईसी कार्पस है। अनेक स्थानों पर मेडोज पाए जाते हैं। क्या पाए जाते हैं? मेडोज पाए जाते हैं mp में। यहाँ की मिट्टी गहरे काले रंग की क्ले होती है, ठीक है। इन स्थानों पर विभिन्न प्रकार के घास स्थल बनाए जाते हैं जहाँ पर विशेष जातियाँ पाई जाती है। वो कौन कौन सी जातियाँ हैं? एम्फिलोप्सिस, क्या है? एम्फिलोप्सिस है। फिर एटेलियोप्लेटिकार्पा, क्या है यहाँ पर? एटेलियोप्लेटिकार्पा है। आगे देखेंगे मार्टिनी, कौन सी? सेम्ब्रोपोगान मार्टिनी, एप्लुडा अरिस्टिटा, ठीक है। सिक्स पॉइंट पे आ जाते हैं। सिक्स पॉइंट में आईसी लेमा एंथ्रीफोरोइडिस एलआईसी कार्पस। मध्य प्रदेश में जिन चारागाहों में आग लग जाने के कारण कुछ समय तक उपयोगी घासें नहीं रहती हैं, वहाँ पर विभिन्न प्रकार के घास स्थल बनाए जाते हैं। क्या किया जाता है वहाँ पर? स्थल, घास स्थल को विकसित किया जाता है, जिनमें अनेक प्रकार की विशेष घासें पाई जाती हैं। कौन सी हैं? Cassia pumila, L I C carpus, Cynodon dactylon, Indigofera linifolia, ठीक है। सेवंथ प्रकार में आ जाते हैं। सेवंथ में Dichanthium annulatum, Dichanthium annulatum desmodium प्रकार का है ये। मध्य प्रदेश के अनेक स्थानों पर जहां पर छायादार जंगल पाए जाते हैं, अनेक चारागाह विकसित किए गए। उन जगहों पर अनेक चारागाह विकसित किए गए जिनमें काले रंग की क्ले होती है। एक चीज़ आपने नोटिस की है, मैक्सिमम प्रकारों में काले रंग की क्ले बन रही है, ठीक है। इनमें कार्बनिक पदार्थों की तथा नाइट्रेट्स कार्बोनेट्स की प्रचुर मात्रा उपस्थित होती है। ऐसे घास स्थलों में विभिन्न प्रकारों की जातियां उगाई जाती। कौन कौन सी है? Cassia pumila, Cassia tora, Dichanthium annulatum, Sporobolus diander हैं।
लास्ट टाइप देखते हैं, हेट्रोपोगान कॉन्टोटस। क्या देखेंगे? हेट्रोपोगान कॉन्टोटस इंडिगोफेरा टाइप का है। मध्य प्रदेश के अनेक स्थानों पर भूरी रेतीली लोम मिट्टी पाई जाती है। कौन सी पाई जाती है? लोम प्रकार की होती है। ऐसे स्थानों पर घास स्थलों का निर्माण किया गया है जिनमें गैसों की विभिन्न जातियां उगती हुई पाई जाती हैं। गैसों की सॉरी दोस्तों नहीं, घासों की विभिन्न है। किसकी है? घासों के विभिन्न जो है तो जातियां उगती हुई पाई जाती हैं। कौन कौन सी हैं? जनीना डाइफिल्ला, एलोसिन, एंड्रोपोगान पोमेला, हेट्रोपोगान कॉन्टोटस पाया जाता है। यहीं से हमारा आज का वीडियो समाप्त होता है। सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। मिलते हैं वनों की पाई जाने वाली वनस्पतियां और जल में पाई जाने वाली वनस्पति के नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।